अब हम अपने प्रिय स्वर की धर्माद्यक्ष मिश्व मारसाइम नोस्टक पालात्रा के अंतिम यात्रा में अंतिम संस्कार में उनको साथ देने आए हैं और उनको विदाई देने के लिए आए हैं तो उसके शुरुआत में मैं आप लोगे समक्ष उनके जीवन का संचिप्थ परीचे देना चाहूँगा स्वर्गिय बिशप मारसाइम नोस्टक पालात्रा का जन्म 11 अक्टूबर सन 1935 को वड़के केरा चंगनाशरी किरल में हुआ था उनकी पिता का नाम स्रीडी फिलिपोस एवा माता का नाम स्रीमती मेरी फिलिप था कुल नव संतानों में से उनका तीसरा अस्थान था उनकी स्कूली सिक्षा सेंट बारकमन्स जन्गनाशरी और सेंट अफ्रेम माननानम से हुई थी अपनी सिक्षा की उपरांत वर्ष 1954 में कार्मलाइट सोब मेरी उमाकुलेट CMI धर्म समाज में उन्होंने प्रवेश किया उन्होंने अपना प्रथम मननत 16 मैं 1958 को तथा आखरी मननत 16 मैं 1961 को ग्रहन किया बिशब स्वर्गिमार साइमनस चुक पालात्रा ने अपना पुरोहिताई प्रसिक्षन एव अध्यन धर्मा राम विंद्याश्यत्रम बैंगलोर से प्राप्त किया उनका पुरोहिताभी शेख एक दिसंबर 1964 को मुंबई में यूकरिस्टिक कॉंगरिस के दवरान हुआ था और उन्होंने अपना प्रथम पुजा बलिदान बाइकुला चर्च मुंबई में अर्पित किया परंतु 28 दिसंबर सन 1964 को अपने परिजनों की उपस्तिती में सेक्रेट हार चर्च चटिपुड़ा में सोलम मिस्सा बलिदान अर्पित किया 1972 से 1977 तक उन्होंने प्रोएक सार्च के रूप में तथा 1977 से 1981 तक विकार जनल के रूप में उन्होंने जग्दलपूर धर्मप्रांद में अपनी सेवाएं दी जग्दलपूर वाइस प्रोविंस में वे दो बार प्रोविंस में रह चुके हैं और उन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं सन 1993 में जग्दलपूर धर्मप्रांद के दिवत्य धर्माद्यक्षी ने जानने के पूर्वत तक उन्होंने प्रोक्रिवेटर के रूप में धर्मप्रांद में अपनी सेवाई प्रदान की उनका धर्माद्यक्षी अभिशेख 19 मार्च 1993 को सन जोसेफ कथिडल चर्च जग्दलपूर में संपन हुआ था एक धर्माद्यक्ष के रूप में उनका आदर्श वाक्य था For God and His people ईश्वर के लिए और उनके लोगों के लिए अपने आदर्श वाक्य के अनुसार उन्होंने अपना जीवर ईश्वर तथा उनके लोगों के लिए त्याग, समर्पन, विनम्रता या मानवता में व्यतीत किया भार्तिय संस्कृती और परंपरा को ध्यान में रखते हुए उन्होंने पगड़ी पहनने के विकल्प को चुना स्वर्ग्य धर्माद्यक्ष विशुप सैमनुस्टोक पालात्रा बस्तर के प्रथम मिश्णरियों में से एक थी मार्च 1972 में जब मौंसिन्योर पालिनुस जीरकत के नित्रित्व में सी अमाई मिश्णरियों ने बस्तर में अपना पदारपण किया तो बिशुप सैमनुस्टोक उस टीम के सदस से थी पादर जोस्ट माणी के तार बीची को अंदर मंदरम है की वेस्ट करने के लिए आजिया है जगदलपुराने के पूर्व बिशप सैमनुस्टोक प्रायोर जनरल के सचिव के रूप में तथा विबिन मठों में प्रायोर की रूप में अपनी सेवाएं दे रहे थी लेकिन उनके हृदे में एक मिशनरी बनने की प्रबल अभि झाल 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 एक उचित स्वास्तकेंद्र की स्विधा नहीं थी ऐसे समय में एक मातर प्रेरक के रूप में बिशप साइमिल स्टोक सामने आए और उनके अथक प्रयासों से 18 अक्चुबर 1997 को हुआ हुआ है झाल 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 अवे लाव जए लावाख का लावाओ य। युद लाव इनक्याओ क्या है। इनक्याओ करल अवे लावाओ वे लावाओ लोगा अवेडम लावाओ लावन मैं अवे लावट ताहिए अवेजितरा वें को साफ परिफोरी ले की अवे भीध worried पॉर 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 पीप्ल ले. ये एंगसे बॉर अटने उने नाद लेखने जानिव ने लिए जाना लगवादी. तब शुत्वार बेक्ट को लिए मैंदेता हुआ नेजिए जा थार अना ताम थोर पॉरे, here by his simplicity humility and holiness let he be an inspiring model he is a missionary to the court though a man of few verse his heart was full of missionary zeal he lived for the mission all throughout his priestly and episcopal ministry he led his life for this mission in the name of our all the bishops clergy and religious and the people I pray for the repose of the soul of this beloved bishop my hearty condolence to this is a part key bishop just callable all the priests religious and the people and the family of paltera may god give him peace it's really so samvedna prakut karne ke liye ab mein rai pur maha dharma pranth se archbishop emeritus joseph augustin ko amadrit karthau amadr maha dharma kakar amadr maha dharma kakar amadr maha dharma kakar विश्व सिमों तो वेरी भी नौफ शॉटन को भी मैंज़ू। वेरी मैंज़। यह और नौट वे लिए विए टोगधर गफे लास थर्टी यह राष्टी यह राष्टी इस तर्टी यह my Episcoping Oordination was on the 7th February 1993 he had his Episcopal Ordination just after month same year 19th of March 1993 1993. Ever since that time, even before, Bacasa Aswara's CMI, Fathers are concerned, their route was from Kerala to Raipur. Through Raipur, they used to reach Jagadu. Most of the senior priests of the CMIs, they came through Raipur. That way we are closely associated. First of all, this was part of Raipur diocese, and it is a long history we have to knowledge. So we are closely associated with the CMI congregation and Jigatanpur diocese, very special. And I knew this way, dear Bishop Simon Stopp, all these years. I don't think he ever missed any of the regional conferences with the bishops. Very punctual. And as far as his qualities of head and heart, you have just heard from Archbishop Joseph. Same thing I don't repeat. But one thing I noticed, apart from this simple, humble, was available. As a shepherd, he was available to the priests and sisters and the people. In the words of Pope Francis, he could realize the smell of the sheep, he was with the people. And as you all know, God permits things to happen. Behind all these unpleasant things, there is some hardship. Sooner than later, we will come to know such an incident that took place behind that. There is something like that. We realize that. In my own experiences, I have experienced several times. When it happens, it is painful. Sometimes all these fires and earthquakes, thousands of people died within minutes. We wonder whether this merciful and compassionate God permits all these things. He knows what is good. So, my father, our friend, our shepherd, Bishop Simon Stopp. Yes, sir. When that's 76, the highest men were killed. I asked, wonderful. What do you say? What has the reason we say? What are we afraid? He permits things. Tomorrow, what happens to them? He said he took things as sick. He was a machine. He was a machine. He used the vision. He used the vision. He used the vision as usual. He used it. That word, availability, was a special qualification for Bishop Simon Stopp. You can meet him at any time. और शौष्भर को थर एार प्रीशन के इमने देपर लए और बाहन काई। अस प्राइ और हेल Beautifulأ जमने ख़ने में इंना में जो हाथ Whatever! प्लेगों प्रफ्यस mirror केसे प्रफु ती तोड सनवाल कि योईस उस्पष्ट प्रापलट आसे में how and विली सेवेड, कि वे रख्याष नहीं है। आज जो लुटार्पूर दिए तोड़ा नहीं है। दोड़ा है और से लुट है। लुट है। नहीं लुट हैं। जो आजो नहीं दोड़ा है। वेन बशबसेट रहएं। लिए भील काप्नल डुटार बड़त। अब बड़त आपकोंगों इस काप्न्दा आपकोंगों। इस रइसे बड़त दिख और अग्षबुटार के शर्थण। झालाट रिए लिए और रूम इंब एक रिए रड़त। these special characters leave something special for us to remember them as good missionaries and shepherds and today I espers my sorrow at the same day to be what you can tell to bishop and all of you priests and religious and the faithful of this diocese and he has left a message for us I today you tomorrow you ready eternal rest you and reward to Bishop Simon Stowe let perpetual light shine and reward Bishop Simon Stowe may Simon Stowe rest in peace Amen अजयन धर्मप्रांच से अब मैं पुझनिया बिशप सेवस्टिन जी को समय ना प्रकट करने के लिए आमंध्रित करता हूँ अजर्माच से लिएफिश्टिन राथ जिए ना आमंध्र्णिस्टिन एंडिः अजिए आमंध्र्मप्टर महाथ प्तिgenes विदाई समारों के अंतिम चरण में हैं, हमारे प्यारे बिशप साइमन श्टॉक जी को हम विदाई दे रखे हैं, हम विश्वास के साथ विदाई दे रखे हैं, कि वो ये शुर का दर्शन कर रखे हैं, याद हम सभी में हैं, उनके बारे में, इस सबसब यादा बोलने का समय नखीखे क्योंकि उनका सफ़ाव इसाही था कम शब्दम द्वारा लेकिन अपनी उदाहन द्वारा वो सुसमाचार का प्रजार करते थे और हम सबी के लिए एक नमूना बेंगे इस वसब पर विक्तिकत नाम पर और विशेश का मद्दी प्रजेश की पुरी कलीशिया के नाम पर क्योंकि कुछ साल पहले अभी भी चट्थिस का डलेक हो गए लेकिन कुछ हम दोनों एकी धर्मादिश संख के सदस्य थे एकी कलीशि स्थानी एकलीशिया के सदस्य है विशेश का मद्दी प्रजेश के सफी धर्मादिशों विश्वासिकनों के नाम पर ये संबेदना प्रकंट करना चाहता हम प्राथनाएं अरपन करना अरपित करना चाहता हम विशेश का तो ये धर्मादिश जोसब कॉलमर मिल और जगदल दिन्या में रहते हैं चाहे हम इस दुनिया से चले गए चाहे हम लेज़ शिप स्थान पर पहुंच गए हैं हम इश्वास के साथ आगे भी बिशप सेमिन स्टोक्टी के लिए पार्थना निरंदर करते रहें लेकिन साथ साथ उनकी मदिस्ता भी मांगे हम सफी के लिए इश् कर दो आगे मासी निके सग्गतां में अने पर वेश करने युर निके मदिस्ता भार्थना थामसाप आगे होगाई भी इस के लिए पर इवार के साथ शिंपको और प्रिया जनों को फी संटना आर पिद गभाओंगे जेश् सववेदना प्रकट करने के लिए अब मैं Father Paulson CMI General Counselor for Finance को आमंतरित करता हूँ Most Reverend Mark Joseph Kulambaramil CMI Bishop of Epargy of Jagadalpur Reverend Father Thomas Wadukungara CMI Provincial of Darmal Province Reverend Fathers, Sisters, Palatra Family Members and the faithful of the Epargy of Jagadalpur Today, we are gathered here to honor a man who never failed to live for Christ and for the people Like St. Paul who said For to me, to live is Christ and to die is gain So too, Bishop Simon Stock lived his vocation faithfully as a Christian A religious missionary priest and a bishop We have lost a father, brother and a friend in our religious family We have lost a true shepherd and a committed CMI religious missionary Who was successful to inspire people by the example of his own life But we have gained today an intercessor An advocate for us at the throne of grace On behalf of entire CMI congregation Therefore, at this juncture, let me convey our prayerful accompaniment And words of gratitude to Bishop Simon Stock of Palatra CMI A proud and illustrious son of CMI congregation During his term as the successor of Bishop Paulinus The first missionary bishop of Jagadalpur He initiated enormous developmental programs With more expansion to interior places And different institutions in the diocese For the welfare of the people Bishop Simon Stock A perfect and exemplary religious with minimum words Retained always calm and serene nature Even when he was suffering from the old age diseases Without showing any dispressure or unhappiness His life was permeated by the Eucharistic presence And thus he radiated a graceful aura wherever he lived I do convey my heartfelt condolences And praise to Bishop Joseph Kulambarambil And to all the priests, religious and laity Of the diocese of Jagadalpur As well as to Reverend Father Provincial And community of Nirmal Province Of which Bishop Simon Stock was an active member And to the Palatra family Whom on is passing away today In one of the prayers for the dead We pray Lord For your faithful people Life is changed Not ended Let us pray that The good and exemplary life of Bishop Simon Stock Continue to inspire us For Thomas Chathamaramil CMI Prayer General Now, I will be Thank you और फैमिली के और से मिस्टर चाकोचन को संवेदना प्रकट करने के लिए आम अंद्रित करता हूँ करता हूँ कालाटरा औरा से अालाटक्ठ चारषण। कर साहित के में अध sausage है है सहब फू양 और न खालतर है आपाचायां और शानमगद़र को समय झालजव है This later ए कि आप अबने की ऍ खवाफे हलज में सीमी और अ पालतर है है वाफ न साथा career 1964 I was only 10 years at that time he lived the mission was of the Jagadagpur mission and was for the mission whenever he came to Kerala and his home he visited most of the homes of our family and the neighborhood I am sure that there is not even one home of Palatara family he has not visited and अशोप्टी प्रशब के मिलाश कु अपश्योंग चैना के ट्रशब है। अजरवस्ट विस अथिस्ट अवार अफट और प्यकल्हाइ चैना मुटोर अबने लिए्ट कि अच्यों इवस्त मुटों मुटों अपरुझें अपरुटियों इस भारह दो धिस तोर मुटों कि झुछ इं भी जसेocalypticゆून वाम्टां। नंजस्ट प्लिटरा सुछ अीम्टुारन का फिरे थाम्ट।, इस इंहाना पॉर्टरियू को वन्युड इंप्लं।, । इंहाने प्लिटरा ड्तौराष जिए, मोनों ए, अड़नाते व्ल tiर्सी और wheat, इस था झाल हं वोर्डं़, इ शुमाज़ है कि अचल प्रशज़ मुएं डिसे अच्छसार्षय। कि मैरी-हिलनी अच्छस स्रीव भी ठाजसे चाहिए उती है टो स्वेदास के अच्छस्थ आफसे हैं जान्द वो नारम इनना अखिवाब नियों थैंड फिल्यक रूटाफ इंज प्रवाद प्राफिवाद मि तो एंट ड्यार चिर्वाद वित नार यार फिल्द प्राफिट प्राफिवट इन था लूट जैंड प्रवाद करा रूर प्रॉट्पाट वे जगतुटफपू तोली अष्टे। लिख इस हुटूइ परुट्टो मेर्ष इस क्टार्थ सार्या लिए। अर्पाद। प्रक्टित विस चलतिज चलति चलतिज मर् झाल्ट। समृट प्पार्पूर प्रक्टॉट। है कि उट बार्फ एल्ट। आल्ट। चलति जैडिने य झाल्ट। जैक आस हो ने स्टीर हमोरी जता हैं आटी ? स्टीर है ने न northern से कई ने गलोफ ड्यूश्स पूरेभ सोने मोझ कई हैं था चैपितो एं आथ की आते हैं लोगंगिली जाहईए इस ए्यूडमिए जा आकिन्यू अजरी ने तर सील इल्वर्जिवली केुए काultur शुलप्सिंस् केी ड् Doomोप ए्स विशोंट परिव स्थ्फॉ सली है, मिंआ प्राद्ट्रास आपत्रा कानिकी अव्सिंस्दोन यानी प्राद्ट्रास पिध्ती SanINOv. सुलप्स सली हो शॉब इसी की तर वालत प्युलप त clicking तो तो र questi हैं। thanking you once away for your excellencies and all gathered here and the people of Jagdalpur, I congruent. Thanks and praise the Lord. Your Beatitudes, Major Archbishop George Cardinal Alancheri, Your Graces, Your Excellencies, Reverend Father General Counselor of CMI Congregation, Reverend Father Vicar Generals, Reverend Fathers Provincials, Reverend Mother Generals, Mother Provincials, Regional Superiors, Honorable Guests, Respected Relatives of Bishop Simon Stoke, Palatra, Reverend Fathers, Brothers, Sisters, Seminarians, and my dear Faithful in Christ, Jagadalpur K. Vishwasi Samuho. We are indeed thankful to God for the person of Bishop Simon Stoke, CMI, a zealous, pious, simple, hard-working, and very sincere religious missionary, who for the last fifty years spent his time, energy, and whole life for the tribal people of Dastar and leading the diocese of Jagadalpur for two decades. He is not dead and gone. He left behind for us a legacy of being a person of God, which is a reminding milestone that will be much alive in our heart and memories, inspiring all of us to be a person of God. I very sincerely thank His Beatitudes, Major Archbishop George Cardinal Alancheri, who made himself available to be present in this moment of solemn singing of Bishop Simon Stoke. You, Valiya Bidave, created history in the mission of Jagadalpur by availing yourself as the head and father of the Church. In spite of your busy schedule, your fatherly concern for us means a lot, Pidaji. In the name of all, everybody gathered here for this function, your Beatitudes kindly accept our appreciation and thanks. Your Grace is Archbishop Victor Henry Takur, our beloved Pidaji for Chathisgat region. Your Grace, Archbishop Joseph Perundotam Pidaji from the Home Diocese of Bishop Simon Stoke. Your Grace, Your Grace, Joseph Agashin Pidaji, Your Excellencies, Bishop Paul Topo, Anthony Chirayat, Joseph Kunnat, Bishop John Vadakele, Bishop Sebastian Vadakele, Bishop Joseph Chittu Parambil, Bishop Epraim Narigulam, Bishop Joseph Sabkodagalil, Bishop James Satikalam, Reverend Father General, Counselor of CMI Congregation, Reverend Father Vicar Generals, Reverend Father Provincials, Reverend Mother Generals, Reverend Mother Provincials, Regional Superiors and all the Major Superiors with the folded hands, we thank you very sincerely for coming to this remote place, taking much trouble to pay homage, expressing your love and respect for the person of Bishop Simon Stoke. For some he was co-worker, for some others novice master, and for some others a person of great inspiring missionary of dedication and accompaniment, very committed personality. On behalf of all members of the Catholic Diocese of Jakutalpur, and on my own behalf, I keep on record our gratitude. Honorable guests, we acknowledge your presence here with much gratitude and love. In spite of your heavy workload, you are here to show your love and respect to our beloved Bishop Simon Stoke. This shows that you appreciate his life and service. Thank you very much for your presence. Respected brothers, sisters, nephews, nieces and relatives of Bishop Simon Stoke, Every departure is a painful event, but our faith transforms all pains into joy and hope. We are confident and believe that Bishop Simon Stoke, our Pithaji, is born into eternal life and is in the presence of God the Father. Now our joy is that we have a great intercessor in heaven for us. I very sincerely thank you for reaching to this remote place to pay homage to your beloved uncle. Please wait for us to come and raise here about these people. Thank you for asking. Do because you are here to ask the human body? The power of many of us is possible that they're eating and driving to. कि जेख परिमाच है लोडब नजचत धिस क Wong dependent आय다们 in Christ Bishop Simonatood was a person close to our hearts that is why you all are here at this मौट जो जो फिर गोड बुर लग न सवाध कि ए सू फार उर श्रश वर न को रूप ब्यूट स्वार स्थ न घ्यू झांज कि दो अ अख यू स्वाध इंग बटम इंग अ का न अ प्रूब न आज प्रूछ सप्ट अ प्रूड इंग वर उट यू ए सिर्थ्ज इंग इंग which made this funeral service a memorable event. You were able, planning and leadership in organizing things, selfless and committed service, indeed made everything smooth and easy. Thank you, thank you very much. I thank all people who served him all through the time of his ailments and last days, especially MBM Hospital, beloved doctors, nurses and those who assist, nurse to him close to his life. आप सबोंगो धन्यवाद देता हुम बिश्व साइमन स्टॉक जी के नाम बर अम सब मिलकर पिदाजी के लिए पिदाजी से प्राटना करे प्रभुग अम सब को आशिष दे धन्यवाद जैये सुद। आप सुद। आप मिलकर वाद देपा सुद। आप सुद। झाल झाल